हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Mukund Madhav kitchen M S में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्म गर्म फूली फूली ताज़ी हरी कसूरी मेथी की पूरियाँ। ये मसाले वाली पूरी हमने बनाई है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो please वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। सबसे पहले हमने ये एक बंच ली है कसूरी मेथी। मेथी को हम तोड़कर और कट करके रख लेते हैं फ्रेंड्स, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, भाजी को हमने कट करके ले लिया है। अब भाजी में पानी डालेंगे, पानी में डाल के अच्छे से धो लेते हैं फ्रेंड्स। अब एक पैन को गैस पे रखेंगे, एक छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल हल्का गर्म हो गया है, कटी हुई भाजी डालेंगे। अब भाजी को चलाते हुए दो मिनट तक पका लेते हैं फ्रेंड्स। तो भाजी को पकते हुए दो मिनट हो गए हैं फ्रेंड्स। इसको हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो ये ओवर कुक हो जाएगी। गैस को ऑफ कर देते हैं, भाजी को थोड़ा ठंडा होने देते हैं। गेहूं के आटे को हमने छान के ले लिया फ्रेंड्स। आधा छोटा चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चौथाई छोटा चम्मच से भी कम हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच से भी कम डालेंगे धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, एक इंच अदरक का टुकड़ा हमने लिया फ्रेंड्स, उसको ग्रेट करके डाल देते हैं। एक चम्मच भर के डालेंगे सफ़ेद तिल। फ्रेंड्स, तिल से बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट आता है हमारी पूरियों में। आधा कटोरी कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, दो चम्मच बेसन डालेंगे। अब फ्रेंड्स, जो मेथी हमने फ्राई करके रखी थी वो डालेंगे। अब सभी मसाले आटे में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और सॉफ्ट आटा लगा के तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने सॉफ्ट आटा लगा के तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम पूरी बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले उसकी लोई बना के तैयार करेंगे। लोई बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम आटे को ऐसे लंबा करके नहीं चाकू से बराबर बराबर काट लेते हैं इस तरीके से। इस तरीके से फ्रेंड्स बहुत ही आसानी से हमारी लोई बन जाती है। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार हम सभी लोई बना के तैयार कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने कुछ लोइयाँ बना के तैयार कर लिए हैं आधे आटे की। तो जो लोइयाँ हमने बना के रखी हैं फ्रेंड्स, उनको बेल के तैयार कर लेते हैं।
अच्छी पतली पतली सी पूरियाँ हम बेलेंगे फ्रेंड्स। तो इसी प्रकार हम सभी पूरियाँ बेल के तैयार कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स हमने बहुत सी पूरियाँ बना के तैयार कर ली हैं। ऑयल को रख देते हैं गर्म होने के लिए। इसके लिए हमने गैस पर कढ़ाई को चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। ऑयल डालेंगे तो ऑयल को चेक कर लेते हैं ऑयल गर्म हुआ कि नहीं। तो फ्रेंड्स ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब पूरी डालेंगे। तो फ्रेंड्स अगर पूरियाँ आपकी फूलती ना हो तो आप इनको हल्का सा ऊपर से दबा दें, इससे पूरी अच्छे से फूल जाती हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं। देखिए कितने अच्छे से हमारी पूरी फूल के तैयार हो गई है। अब पूरी को पलट देते हैं। तो पूरी हमारी अच्छे से फ्राई हो गई है फ्रेंड्स, निकाल लेते हैं। देखिए कितना सुंदर कलर आया है हमारी पूरी का, वो बहुत ही टेस्टी लगती हैं ये। एक बार ट्राई ज़रूर करें फ्रेंड्स। फ्राई की हुई पूरियों को हम एक टिश्यू पेपर पर रख लेते हैं ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा ऑयल हो वो निकल जाए। और इसी प्रकार हम सभी पूरियाँ बना के तैयार कर लेते हैं। अगर आप ये पूरियाँ किसी को बना के खिलाएंगे फ्रेंड्स तो वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। एक बार ट्राई ज़रूर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें करें फ्रेंड्स। तो हम सभी पूरियों को बना के तैयार कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। अब पूरियों को सर्व कर लेते हैं फ्रेंड्स। आप इनको आलू की सूखी सब्जी या किसी के भी साथ सर्व करें, चटनी अचार सभी के साथ बहुत टेस्टी लगती हैं। फ्रेंड्स अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।
बहुत ही ज़्यादा फूली फूली हमारी पूरियाँ बनी हैं। ताज़ी हरी कसूरी मेथी से हमने बनाई है फ्रेंड्स ये tasty masala puri. Thank you for watching.